हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो विज्ञान का पेपर वायरल किया गया है, इसी में से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सभी सवाल बनेंगे। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि यहाँ विज्ञान के जितने भी प्रश्न हैं आपका उसका हल बताएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में सत्तर में सत्तर नंबर आसानी से प्राप्त कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कि विज्ञान का जो पेपर है, आप सभी को पता है कि प्रत्येक पेपर में आपका जो पूर्णांक है सत्तर नंबर का है। आपको जो समय मिल रहा है तीन घंटा पंद्रह मिनट का मिल रहा है, जिसमें से आपको पंद्रह मिनट प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जा रहा है। इसमें दो खंड होगा, खंड अ तथा खंड ब होगा, ठीक है। खंड अ तथा खंड ब तीन खंडों में विभक्त होगा, जैसे क ख ग में विभाजित होगा, ठीक है फ्रेंड्स। प्रश्न पत्र के जो खंड अ होगा उसमें बहुविकल्पीय प्रश्न हो गए, जिसमें सही विकल्प को चुनाव करके उसे ओ एम आर सीट पर भरना है, जिसे आप नीला पेन या काला बाल पॉइंट से भरना है, ठीक है, सभी विकल्प को। देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद आपका खंड अ है जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें से प्रत्येक प्रश्न का जो नंबर निर्धारित किया गया है एक नंबर है, ठीक है फ्रेंड्स। ओ एम आर सीट पे जब आप भरेंगे तो उत्तर अंकित किए जाने प्रश्न उसे आपको काटना नहीं है, ना उसे इरेज करना है, ठीक है ना, वाइटनर का आपको प्रयोग करना है, ठीक है। आपका है खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न है। फिर इसके बाद प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक किए गए हैं कि यानी कौन सा प्रश्न कितने अंक का है। खंड ब में प्रत्येक उपखंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है। प्रत्येक उपखंड नए पृष्ठ से प्रारंभ कीजिए, ठीक है। सभी प्रश्न आपको करना भी अनिवार्य है। तो ये फ्रेंड्स आपके क्या थे कि यूपी बोर्ड के द्वारा अब प्रश्न पत्र के बारे में निर्देश दिए गए थे। फ्रेंड्स ये आपके सामने खंड अ है, बहुविकल्पीय प्रश्नों के देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, खंड अ में पहला खंड है भौतिक विज्ञान का, और जब आपके प्रश्न पत्र पे मिलेगा पहला क्या रहेगा, भौतिक विज्ञान ही रहेगा। देखिए ये प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का, एक नंबर का है। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने प्रश्न है कि जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है। तो फ्रेंड्स ये तो सभी स्टूडेंट जान रहे होंगे कि जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो उसका अधिकांश अपवर्तनांक कहाँ से होता है। यह आपके सामने ऑप्शन है क्रिस्टलीय लेंस पर, स्वच्छ मंडल पर, परितालिका पर या पुतली पर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका स्वच्छ मंडल पर, यानी कि उसे हम क्या कहते हैं, कॉर्निया पर। तो जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो प्रकाश का अधिकांश जो अपवर्तन होता है कहाँ से होता है फ्रेंड्स, कॉर्निया पर होता है। तो इसका सही जवाब आपका बी होगा। फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न आप इसको जरूर याद कर लीजिए, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल बन रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
फ्रेंड्स अगला सवाल है दूसरा नंबर का कि निम्नलिखित में से वोल्टता को निरूपित करता है, यानी वोल्टता को क्या निरूपित करता है? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा भी इक्वल टू क्या होता है, डब्लू बाई क्यू होता है, ठीक है, ये फार्मूला आप सभी को याद होगा। और क्यू बराबर क्या होता है, आई टी होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए भी इक्वल टू क्या होगा, डब्लू अपन क्यू की जगह क्या लिखेंगे, आई टी, यानी कि यहाँ पे होगा ये कार्य है, ये धारा है, ये समय है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन किया गया कार्य, ठीक है, अपान, ये अपान है, ठीक है, बटा के विद्युत धारा गुणे समय। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका ए, यानी कि यहाँ पे किया गया कार्य विद्युत धारा गुणे समय, ठीक है, यही फार्मूला है और इसी को हिंदी में यहाँ पे लिखा गया था, किया गया कार्य अपान विद्युत धारा गुणे समय। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा, ठीक है। आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में कोई अवतल दर्पण वस्तु से बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए आपका पता होगा कि जब ये दर्पण है, ठीक है, दर्पण ये है, यहाँ पे वस्तु को हम क्या करते हैं कि मान लीजिए फोकस है, ये आपका वक्रता केंद्र है, ठीक है। जब किसी वस्तु को वक्रता केंद्र पर करते हैं तो जितना बड़ा वस्तु रहता है उतना ही बड़ा उल्टा में क्या बनता है, आपका प्रतिबिंब बनता है। जैसे ही हम वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में वस्तु को रखते हैं तो ऐसे प्रकाश की किरण जाएगा और मुख्य फोकस मतलब मुख्य फोकस होकर ऐसे आएगा, ये मुख्य फोकस से जाएगा तो यहाँ पे आएगा और इधर बनता है। तो जब भी यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा फ्रेंड्स तो हमेशा वस्तु से क्या बनता है, बड़ा बनता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कहा है कि अवतल दर्पण वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब कब बनाता है, वो भी अवास्तविक। तो जब हम वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनता है। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में कहाँ दिया है। तो फ्रेंड्स जब ऑप्शन देखेंगे कि देखिए जब वस्तु दर्पण के फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में हम वस्तु को रखते हैं तो वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा क्या बनता है, वस्तु से बड़ा। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका होगा सी। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, चौथा नंबर का। कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्यामपट्ट पर लिखे अक्षरों को पढ़ सकता है, परंतु पाठ्य पुस्तक में लिखी अक्षर को नहीं पढ़ पढ़ पाता। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या है कि जब कोई वस्तु दूर की वस्तुओं को क्या करता है, देखता है, लेकिन निकट की वस्तुओं को नहीं देखता है, तो उसमें कौन सी दृष्टि दोष होता है फ्रेंड्स? तो आप बताइए, कमेंट में इसको जरूर बताइएगा। देखिए इसमें क्या होता है कि विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु जो होता है उसे दूर हो जाता है, या क्या होगा इसका सही जवाब, विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु उससे दूर हो जाता है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा। जो प्रश्न आपसे पूछे हैं फ्रेंड्स, आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का। देखिए पांच प्रतिरोधों को जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध कितना एक बटा पाँच ओम है, का उपयोग करके कितना निम्नतम प्रतिरोध बनाया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इसी को आपको देखना है। जब फ्रेंड्स सवाल में कहेगा निम्नतम प्रतिरोध न, तो इसका मतलब वो सभी प्रतिरोध किसमें जुड़ा है, समांतर में जुड़ा है। किसमें, यही इसमें आपको क्वेश्चन पकड़ना था कि जब निम्नतम प्रतिरोध कहेगा तो किसमें प्रतिरोध को जोड़ना है, समांतर में। देखिए फ्रेंड्स, आपको इसको ट्रिक्स भी बताते हैं, पूरा हल करके बताते हैं, जिससे आपको एग्जाम में किसी प्रकार का कंफ्यूजन ना हो। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को लगाना है तो समांतर में हो गया, यहाँ पे कितने प्रतिरोध है, पांच प्रतिरोध है। चलिए इसको जोड़ के बताते हैं। देखिए वन अपान आर बराबर क्या हो जाएगा, वन अपान आर का मान रख, रखा जाता है, तो आर का मान कितना, एक बटा पाँच, तो एक बटा पाँच रखिएगा। फ्रेंड्स इसको हम ट्रिक्स भी बताएंगे, पहले आप इसका विस्तार रूप में देख लीजिए। वन अपान वन अपान कितना हो जाएगा, पाँच प्लस वन अपान वन अपान कितना हो जाएगा, पाँच, प्लस वन अपान इसके अपान में कितना है, पाँच, प्लस वन अपान वन अपान पाँच। देखिए एक दो तीन चार पाँच बार, देखिए वन अपान आर, ये जब बटा के बटा होता है तो पलट जाएगा, पाँच प्लस पाँच ऊपर चला जाएगा, पाँच ऊपर चला जाएगा, यहाँ से पाँच ऊपर चला जाएगा, यहाँ से पाँच। अब जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटा के आर का मान होगा पच्चीस होगा, कितना होगा, पाँच पाँच दस पाँच मतलब पच्चीस होगा। अब देखिए आर का मान ज्ञात करें तो आर ज्ञात करेंगे, ये आर ऊपर ले जाएंगे तो ये बटा में आ जाएगा, यानी कि एक बटा कितना हो जाएगा, पच्चीस पलट जाएगा ना ये, तो एक बटा के पच्चीस आया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसको ट्रिक से जब बहुविकल्पीय प्रश्न में आएगा तो इसको ट्रिक से आप कैसे हल कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका ट्रिक है कि जब समानांतर प्रतिरोध में, जब प्रतिरोध को समानांतर में जोड़ा जाता है ना, उसका तुल्य रेजिस्टेंस जो कुल रेजिस्टेंस होता है, मतलब प्रतिरोध होता है, उस पर होता है कि ऊपर होता है कि एक प्रतिरोध का मान, एक प्रतिरोध का मान ऊपर होता है, तो एक प्रतिरोध का मान कितना है, एक बटा के पाँच है, और पूरा के बटा में प्रतिरोधों की संख्या यानी कितनी संख्या है, यहाँ पाँच है तो पाँच कर लीजिए। अब देखिए एक बटा के पाँच, ये पाँच ऊपर जाएगा तो गुणा में आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक बटा के पाँच है पच्चीस। तो इसको ट्रिक से भी आप ऐसे हल कर सकते हैं विकल्पीय प्रश्नों में, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब आपका बी होगा। दोनों प्रश्नों में जो आपको अच्छा लगे, जो विधि आपको अच्छा लगे, उस विधि से बहुविकल्पीय प्रश्न को आप हल कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको दोनों विधि यहाँ पे बता दिए हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, छठवां नंबर का। दिए गए चित्र के अनुसार कागज के तल में स्थित किसी क्षैतिज तार में पूर्व से पश्चिम की ओर कोई नियत धारा प्रवाहित हो रही है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्तर से दक्षिण की ओर उस बिंदु पर होगी जो, देखिए फ्रेंड्स इस अब प्रश्न देखते हैं इसका क्या दिया है। यहाँ पे देखिए आप, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये सवाल है, देखिए ये आपका नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है, और यहाँ पे वेस्ट और ईस्ट इस तरह तार दिया है। इसमें पूछ रहा है कि तार के ठीक ऊपर होगा या तार के ठीक नीचे होगा, या कागज़ के तल में तार के उत्तर में स्थित होगा, या कागज़ के तल में तार के दक्षिण में स्थित होगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा बी, तार के ठीक के नीचे क्या होगा, तार के ठीक नीचे होगा। देखिए इससे भी आप ये याद कर सकते हैं कि देखिए ये दिया है, इससे ये क्या है नीचे है, तो इससे इस तरह भी करके आप ट्रिक लगा के बता सकते हैं इसका आंसर कि तार के ठीक नीचे होगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है सातवां नंबर का, कि निम्न में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किसी वस्तु का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनता है। फ्रेंड्स आपको पता होगा कि जब किसी वस्तु को अनंत पर रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब का छोटा बनता है। तो आपका देखिए अवतल दर्पण के द्वारा भी बनता है, उत्तल दर्पण के द्वारा बनता है, अवतल लेंस हो चाहे उत्तल लेंस, सभी के द्वारा आपका वस्तु का प्रतिबिंब क्या होता है, जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनता है, हमेशा छोटा ही बनता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी होगा। फ्रेंड्स ये आपके आपके सामने उपखंड ख है, जो यहाँ से आपका रासायनिक विज्ञान के महत्वपूर्ण सवाल है, जो सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछेगा। देखिए आपके सामने है कि एक मिश्र धातु है। ठीक है, अब एक मिश्र धातु कौन सा है, एक तत्व होता है, एक यौगिक होता है, या एक समांगी मिश्रण होता है, या एक विषमांगी मिश्रण होता है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सी, एक मिश्र धातु जो होता है एक समांगी मिश्रण होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका हो गया सी। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, निम्न में से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानिए पहचानिए। देखिए फ्रेंड्स एक होता है संतृप्त, एक होता है आपका संतृप्त, एक होता है असंतृप्त, असंतृप्त। ठीक है, देखिए यदि कार्बन कार्बन जो होता है उसके बीच में एकल बांड होगा तो उसे हम बोलेंगे संतृप्त, और जब असंतृप्त जब डबल बांड होगा या ट्रिपल बांड इस तरह होगा। ठीक है, आप पढ़े भी होंगे, डबल बांड होगा या ट्रिपल बांड होगा तो किसके अंतर्गत आएगा, असंतृप्त के अंतर्गत, और एकल बांड होगा तो किसके अंतर्गत आएगा, संतृप्त के अंतर्गत। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन। देखिए इसके बीच में क्या एकल बांड है, तो इसका मतलब ये संतृप्त है, आपको बताना है असंतृप्त। क्या बताना है आपको, असंतृप्त। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब देखेंगे तो डबल बांड है तो इसका मतलब ये भी सही होगा। फिर इसके बाद देखिए इसके इसके बीच में आपका है कि ये संतृप्त है, यानी कि ये ऑप्शन सही नहीं होगा। ठीक है, चलिए ऑप्शन अगले ऑप्शन को देखते हैं। आपका अगला है, देखिए इसके बीच में भी क्या है, डबल बांड है, तो इसका मतलब ये भी संतृप्त हो गया, यानी कि आपका बी और क्या आ गया, डी आ गया। ठीक है, तो बी और डी क्या होगा, दोनों सही होगा। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं बी और डी क्या है, ये वाला, यानी कि आपका बी वाला क्या होगा, सही होगा। ठीक है, तो चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ठोस कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, ठीक है, तथा साथ में ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को चूने का बूझा कहते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल में घुलकर इसका विलयन बनाता है, जिसे चूने का पानी कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन चूने के बूझे तथा विलयन के बारे में सत्य है? देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ठोस कैल्शियम ऑक्साइड का रहा है। देखिए कैल्शियम ऑक्साइड का ये फार्मूला होता है। फिर इसमें कह रहा है जल के साथ मिलाया जाता है, यानी एच टू ओ मिलाया जाता है। तो इसमें क्या बनता है आपका, देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, यानी इस calcium hydroxide C A O H twice बनता है। क्या बनता है? ट्वाइस बनता है। फिर इसके बाद उष्मा उत्पन्न होती है, प्लस यहाँ से क्या होता है? उष्मा निकल रहा है। अब देखिए फ्रेंड, जब उसमें से उष्मा निकलेगा तो आपका क्या होगा? उष्मा क्षेपी होगा। चलिए ऑप्शन में देखिए, देखिए उष्मा शोषित, उष्मा को ले तो रहा नहीं है, उष्मा निकल रहा है यहाँ से, तो उष्मा निकलेगा तो उष्मा क्षेपी होगा, तो पहला ये सही होगा। फिर इसके बाद देखिए इसमें हाइड्रोक्साइड आ गया। अब हाइड्रोक्साइड आता है फ्रेंड्स तो आपको पता होगा कि वो कौन सा होता है, क्षारीय होता है, ठीक है। क्या होता है? क्षारीय होता है, और जिसका मान क्या होता है, जिसका पीएच मान सात से अधिक होता है। यहाँ पे देखिए परिणामी विलयन की पीएच सात से अधिक होता है, इसका सही जवाब क्या होगा? ये होगा। अगला पढ़ लीजिए, परिणामी विलयन की पीएच सात से कम होगा, तो फ्रेंड्स जब क्षारीय है तो सात से अधिक होगा, तो देखिए ये और ये दोनों गलत होगा, आपका बी और सी क्या होगा? सही होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? बी होगा, यानी बी तथा सी सही है। तो आप इस समीकरण को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कैसे आपको बताएं उसी तरह आप इसको हल कीजिएगा। चलिए अगले नंबर का सवाल है जो ग्यारहवां नंबर का है। यहाँ पे देखिए आप, एक परमाणु की परमाणुवीय त्रिज्या का निम्नलिखित में से कौन सा सही प्रदर्शन है? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया है, ये इसका केंद्र है, केंद्र से यहाँ पे दे दिया है, ये खुद नाभिक है, तो नाभिक में आपको त्रिज्या थोड़ी नहीं बताना, नाभिक से देखिए यहाँ पे नाभिक है, नाभिक से ये इसकी कक्षाएं हैं, तो नाभिक और कक्षा के बीच की दूरी को तो ही त्रिज्या कहते हैं, यानी आपका सेकेंड वाला सही है, यानी ये वाला सही है और ये वाला गलत है, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए आपका ये नाभिक है, नाभिक से ये कक्षा है और कक्षा के बीच की दूरी, नाभिक और कक्षा के बीच की दूरी की त्रिज्या कहते हैं, इसका मतलब ये भी सही है। अब यहाँ पे चौथा नंबर देखिए, यहाँ नाभिक है और नाभिक से बीच की दूरी नहीं दिया है, सिर्फ कक्षा कक्षा के बीच की दूरी दिया है, यहाँ पे ये परमाणु त्रिज्या नहीं होगा, तो इसका मतलब इसका सेकंड सही है और आपका थर्ड वाला सही, यानी कौन सा सही है? दो सही, मतलब दूसरा और तीसरा सही है। तो चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन है देख लीजिए, तो अभी आपको बताए हैं तो कौन सा सही होगा, सेकेंड और थर्ड, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? बी होगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कॉलम ए में दिए गए रासायनिक पदार्थों का सुमेलन कॉलम बी में दिए गए उनके अनुप्रयोगों से करना है आपको। देखिए ऑप्शन है ब्लीचिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, धावन सोडा, सोडियम क्लोराइड। यहाँ पे उसका क्या उपयोग है, तो ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग कहाँ पे करते हैं? विरंजक चूर्ण में करते हैं। बेकिंग सोडा का प्रयोग कहाँ पे करते हैं? प्रति अम्ल में करते हैं। धावन सोडा का प्रयोग कहाँ पे करते हैं फ्रेंड्स? तो धावन सोडा का प्रयोग कांच का विरचन में करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और सोडियम क्लोराइड का प्रयोग कहाँ करते हैं? हाइड्रोजन तथा क्लोरीन में करते हैं, ठीक है। अब चलिए आपको देखिए पहले का कौन सा सही है, देखिए पहले का सी सही है, तो मैं देखिए कहाँ पहले का सी है, यहाँ पे ऑप्शन में देखिए, यानी कि देखिए पहले का बी है तो ये वाला तो सही होगा नहीं, यहाँ पर डी वाला देखिए ये भी सही नहीं होगा आपका, पहले का सी है यानी कि ये सही हो सकता है आपका बी वाला, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरा के देखिए, दूसरा के देखेंगे तो डी है और दूसरा के यहाँ पे बी है, तो इसका मतलब ये भी सही नहीं होगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा बच रहा है, सिर्फ सी बच रहा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह आप आंसर छाटा कीजिए, ठीक है। इस तरह बहुविकल्पी आता है तो इस प्रकार से लगाया जाता है। आपके सामने ये आपका तेरहवां नंबर का सवाल है डॉट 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 नीले लिटमस पत्र को लाल कौन करता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन है तो इसका सही जवाब होगा बी, अम्ल। अब देखिए फ्रेंड्स अम्ल को कैसे याद रखेंगे, देखिए नीला लिटमस जब पत्र को, जब अम्ल जो होता है नीले लिटमस पत्र को लाल करता है, तो यहाँ पे देखिए ल है लास्ट में ना, यहाँ से आप ल से याद करिएगा लाल, किस क्या करता है ये लाल करता है, ठीक है। यहाँ से आप याद रखिएगा ल से लाल याद कर लीजिएगा, जैसे नीले लिटमस पत्र को लाल करता है, क्या करता है लाल, ठीक है। यहाँ पे इसका सही जवाब होगा लाल। चलिए अब अगले प्रश्नों को देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे उपखंड ग है जिसमें हम जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। आपका प्रश्न नंबर चौदह है कि चूने के पानी से भरी परखनली में जब मुंह द्वारा फूका जाता है तब चूने का पानी किसकी मौजूदगी के कारण दूधिया हो जाता है। ये फ्रेंड्स आपका रासायनिक विज्ञान के सवाल है। ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या जलवाष्प। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए फ्रेंड्स चूने के पानी में परखनली में मुंह से जब फूकेंगे तो उसमें से, जब हम मुंह से फूकेंगे तो कौन सा गैस निकलता है आपको पता होगा, सी ओ टू ही निकलता है। जब हम सांस छोड़ते हैं तो कौन सा निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड ही निकलता है। तो इस तरह भी आप पकड़ सकते हैं सवाल को कि जब हम सांस छोड़ते हैं या मुँह मुँह से फूकते हैं तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और कार्बन डाइऑक्साइड ये इसका सही जवाब होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पंद्रहवां नंबर का सवाल है कि कुछ डायनासोरों में एक पर कुछ माने पिछदिया मौजूद है किंतु उड़ नहीं सकते, लेकिन पक्षियों में पर होते हैं जो उन्हें उड़ने में मदद करते हैं। विकास के संदर्भ में इसका यह अर्थ हुआ, क्या हुआ देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है सरीसृपों की उत्पत्ति पक्षियों से हुई है या सरीसृपों पक्षियों के बीच कोई कोई संबंध मतलब विकास का कोई संबंध नहीं है, दोनों ही जीवों में पर समजात अंग है, पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृप से हुई है। तो फ्रेंड्स देखिए आप पढ़े होंगे इसका कि जो डायनासोर है उसका विकास कैसे है, पक्षियों की उत्पत्ति सरीसृप से हुई है, पक्षियों की उत्पत्ति किससे हुई है, सरीसृप वर्ग से हुई है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यदि किसी जीव का जीवाश्म पृथ्वी की अपेक्षाकृत गहरी परतों से प्राप्त हुआ है तब हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। यह ऑप्शन है जीव का विलोप हाल ही के कुछ वर्षों में हुआ है, जीव का विलोप हजारों वर्ष में हुआ है। तो फ्रेंड्स देखिए इसका ऑप्शन पढ़ लीजिएगा, इसका हम सीधे आपको ऑप्शन बताते हैं। इसका सही जवाब होगा बी, जीव का विलोप हजारों वर्ष पूर्व ही में हुआ है, ठीक है। जो जीव थे उसका विलोप कब से हुआ, जैसे डायनासोर ये सब हुए, इसका विरोध विलोप कब से हुआ, हजार वर्ष पूर्व ही हो चुका है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सत्रहवां नंबर का सवाल है कि चित्र में ए, बी और सी किस क्रम में है। देखिए आप इसको देखना और बताना है कि किस क्रम में है। तो फ्रेंड्स इसको आप देख के बताइए कि किस क्रम में है, तो इसका सही जवाब आपका होगा सी। देखिए आपको क्या है, तो पहले प्रांकुर, ठीक है, बीजपत्र और मूलांकुर के रूप में होता है, ठीक है। तो इस ए बी सी बताना है, प्रांकुर होगा, बीजपत्र होगा और मूलांकुर, इस तरह ए बी सी जो दिया है तो इस क्रम में क्या होगा आपका सी वाला सही जवाब होगा, ठीक है।
चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, अमृता देवी विश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार भारत सरकार द्वारा किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन है, तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए, जीव संरक्षण हेतु अमृता देवी विश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। ठीक है, तो इस प्रश्न अठारहवां का कौन सा सही होगा? ए होगा। आपके सामने उन्नीस नंबर का सवाल है, यदि मटर की एक गोल तथा हरे रंग के बीज वाले पौधे आर आर वाई वाई झुर्रीदार तथा पीले रंग के बीज वाले पौधे आर आर वाई वाई में संकरण कराया जाए तो एफ वन बीज कैसे होगा? चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। इसका ऑप्शन है गोल और पीला, गोल और हरे, झुर्रीदार और हरे, झुर्रीदार और पीले। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा गोल और क्या होगा? पीला होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, निम्नलिखित चित्र में जो अंकित ए मादा जनन तंत्र के किस भाग को प्रदर्शित प्रदर्शित करता है? देखिए ये जो भाग है ना किसको प्रदर्शित करता है? तो ये अंडाशय को प्रदर्शित करता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं। तो देखिए आपका डी वाला क्या होगा? सही, अंडाशय। ठीक है, ये किसको प्रदर्शित करता है? जो यहाँ पे ए लिखा है ये प्रदर्शित करता है आपको अंडाशय का। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे प्रश्न आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे वर्णनात्मक प्रश्न है, खंड ब है, उपखंड क है। पहले उपखंड ख क को देखते हैं। देखिए आपका चार नंबर का प्रश्न है, गोलीय दर्पणों द्वारा परावर्तन के चिन्ह परिपाटी आपको बताना है। ठीक है, आपका इस प्रश्न को जरूर पढ़ के जाइएगा फ्रेंड्स। गोलीय दर्पण द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी यानी कि कब प्लस लेना है, यानी एफ का मान कब प्लस होता है, भी का मान कब प्लस माइनस प्लस होता है या माइनस होता है, यू का मान कब प्लस माइनस लेना रहता है, इसी के बारे में आपको इस सवाल में बताना है। आपका अगला सवाल है कि वायुमंडल में अपवर्तन किस प्रकार होता है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते, यानी अपवर्तन के बारे में आप जरूर पढ़ के जाइएगा। इसी में से प्रश्न अपवर्तन का जरूर आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, चार नंबर का। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं आपको। आपका अगला सवाल है कि दो ओम, तीन ओम तथा छः ओम के तीनों प्रतिरोधों को किस प्रकार संयोजित करें कि संयोजन का कुल प्रतिरोध आपका चार ओम आए या एक ओम आए। देखिए फ्रेंड्स ये प्रश्न आपको हमने बता अब वीडियो इसका बना के अपलोड कर दिए हैं। ठीक है, आप जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं कि ये प्रश्न कैसे हल होगा। ठीक है, आपका अगला नंबर का सवाल है कि दक्षिण हस्त अंगूठा नियम में अंगूठे की दिशा क्या निर्दिष्ट करती है, यह नियम किस प्रकार फ्लेमिंग के वामहस्त नियम से भिन्न है। किसी क्षैतिज शक्ति संचरण लाइन में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, इसके ठीक नीचे किसी बिंदु पर तथा इसके ठीक ऊपर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी। फ्रेंड्स आप बोर्ड के एग्जाम में दाएं हाथ और बाएं हाथ का नियम जरूर पढ़ के जाइएगा और इस पे हम आपको दाएं हाथ बाएं हाथ का नियम पे आपको वीडियो बना के अपलोड कर लें कर देंगे, उस वीडियो को जरूर आप देख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने अथवा में है कि विद्युत मोटर का सिद्धांत कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, विद्युत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत्व है। देखिए फ्रेंड्स विद्युत मोटर का आपको इस तरह चित्र बनाना है। देखिए आपको कैसे बनाना है, इस तरह साफ सुथरा आप चित्र बनाइएगा और इसके बारे में व्याख्या कीजिएगा।
आपको कुछ समय के बाद, ठीक है, हम विद्युत मोटर का सिद्धांत, कार्यविधि, ठीक है, ब्रश का उपयोग, विभक्त वलय का उपयोग जितने हैं इन सबका हम आपको एक वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा और यही बोर्ड के एग्जाम में आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी दे दें कि यही बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपका कितने नंबर का रहेगा सवाल, छः नंबर का रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका आता है उपखंड ख, ठीक है। देखिए प्रश्न में जितना दिया है, निम्नलिखित यौगिकों की संरचनात्मक चित्र बनाइए, ठीक है, बनाइए। यहाँ पे क्लोरोप्रोपेन है, दो two methyl propane, two two di methyl butanol, pentanoic अम्ल। इन सभी प्रश्नों का आप हल करके जरूर बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए कुछ तत्वों के परमाणु क्रमांक यहाँ पे आपका दिया है। अब इसमें से देखिए द-, दस है, जैसे बीस है, सात है, चौदह है, तो यहाँ पे बताना है तत्वों की इसकी पहचान करना है आपको। आवर्त सारणी में इन तत्वों की समूह संख्या तथा आवर्त बताना है, यानी कि किस समूह में ये तत्व होता है, किसमें ये आवर्त में होता है। इस पर आपको एक वीडियो अपलोड कर देंगे अभी कुछ समय के बाद, इसको भी आप देख लीजिएगा जरूर से, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका है सातवां नंबर का कि निम्नलिखित अभिक्रियाओं में प्रत्येक के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। आपका क है, ख है, ग है। देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में हम क्या मिलाएंगे, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट प्लस जल मिलेगा। इसके बाद सिल्वर नाइट्रेट में हम क्या मिलाएंगे, जिंक नाइट्रेट और सिल्वर मिलेगा। एल्युमिनियम में हम क्या मिलाएंगे, एल्युमिनियम क्लोराइड और कॉपर मिलेगा। इसी तरह बेरियम क्लोराइड में हम क्या मिलाएंगे, और मिलाएंगे, जैसे बेरियम क्लोराइड में यदि पोटेशियम सल्फेट मिलाते हैं तो बेरियम सल्फेट मिलता है और यहाँ पे क्या मिलेगा, ठीक है। देखिए मैग्नीशियम प्लस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में मिलाया गया है तो इसमें मैग्नीशियम क्लोराइड मिलता है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पे आपका है कि क्लोरीन में हम क्या मिलाएंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलेगा। फ्रेंड्स ये जितने भी प्रश्न इसी प्रश्न में से आपके बोर्ड के एग्जाम में यदि रासायनिक समीकरण संतुलित करना, करने के लिए देता है तो इसी में से देगा। आप इन सभी प्रश्नों को पढ़ लीजिएगा। फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि यदि इस पे आपको वीडियो चाह रहा है रासायनिक समीकरण संतुलित करना तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, उस पे आपको ये सभी प्रश्न हल करके बता देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। आप सिर्फ प्रश्न को देखिए और इसको सभी को हल करके जाइएगा, ठीक है। इसी में से बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बन रहे हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है, ठीक है। का संयो-, संयोजन अभिक्रिया क्या होता है, संक्षारण क्या होता है, भर्जन क्या होता है। इन तीनों में से ही बोर्ड के एग्जाम में जरूर देगा, तो इन तीनों को पढ़ के जरूर जाइएगा, ठीक है। इस पे भी हम वीडियो आपको बना के अपलोड जल्द ही कर देंगे, ठीक है। यह आपके सामने खंड ग है कि निम्नलिखित संकरणों में संतति की विशिष्टता बताना है। संकरण और संतति आप प्रश्न देख लीजिए, जैसे R R Y Y X R R Y Y, ये गुणा में, ठीक है। तो देखिए गोल पीला झुर्रीदार हरा, तो आपको क्या संतति मिलेगा, गोल पीला रहेगा और आर आर रहेगा, वाई वाई रहेगा, तो गोल पीला है तो यहाँ पर संतति क्या मिलेगा। तो इन सभी प्रश्नों को आप जरूर देख लीजिएगा, यदि देता है प्रश्न में इससे संबंधित प्रश्न तो इन्हीं में से देगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने सवाल है आपके कि रंध्रों के खुलने तथा बंद होने की प्रक्रिया को चित्र द्वारा स्पष्ट कीजिए। इस प्रश्न को आप जरूर देख के जाइएगा बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है।
वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड स्तर का नियंत्रण करने के लिए कुछ उपायों का सुझाव दीजिए, इसके बारे में आप पढ़ के जरूर जाइएगा। और देखिए इन दोनों में से किसी एक का चित्र आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर देगा। वृक्कों में मूत्र निर्माण की प्रक्रिया का सचित्र वर्णन कीजिए, ठीक है, ये आपका छः नंबर का है। या इसके अलावा मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए आपका, ठीक है, मानवों का जो है सचित्र वर्णन जरूर कीजिएगा, ये भी आपका छः नंबर। तो इन दोनों प्रश्न में से एक प्रश्न जरूर आपके बोर्ड के एग्जाम में देगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके जितने भी मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के द्वारा वायरल किया गया है, इन्हीं में से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर देखिएगा और एक दो बार हल करके जरूर जाइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।